फ्रेंड्स, अगर आप नया फ़ोन लेना चाहते हैं और नथिंग का फ़ोन लेना चाहते हैं तो Nothing Phone 3 आने वाला है, दिसंबर तक में ये लॉन्च होने वाला है फ़ोन, तो आप इसका वेट कर सकते हैं। इसकी कीमत करीब पैंतालीस से छियालीस हज़ार रुपये बताई जा रही है। हम इसके स्पेक्स और फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं अभी, फिर जब ये फ़ोन लॉन्च होगा इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। फ्रेंड्स, Nothing Phone 3 होने वाला है जिसकी कीमत करीब आपको पैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये देखने को मिलेगी। Dual Sim होगा, three G four G five G होगा, वोल्टी वाईफाई एन एफ सी होगा। और चिपसेट की बात करें तो इसमें स्नैपड्रैगन एट एस जी थ्री का चिपसेट होगा जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर पर थ्री गीगा हर्ट्ज पे काम करेगा। फ़ोन बहुत फास्ट होने वाला है और बैटरी इसमें पाँच हज़ार एम एच की होगी जो कि सौ वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट करेगी। Display की बात करें तो इसमें Display six point six seven inch का Display देखने को मिलेगा जो कि पंच होल होगा और 120 Hz के रिफ्रेश रेट पे काम करेगा। कैमरे की बात करें तो इसमें चौंसठ मेगापिक्सल और पचास मेगापिक्सल का और बत्तीस मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा होने वाला है। इसमें आपको बत्तीस मेगापिक्सल का फ्रंट का कैमरा मिलेगा और फ़ोन रन करेगा एंड्रॉयड 14 पे और इसमें आपको एफएम रेडियो देखने को नहीं मिलेगा। अब हम इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। मॉडल होने वाला है फ़ोन 3, Dual Sim होगा, GSM होगा और इसमें नैनो सिम होने वाली है और रिलीज डेट लगभग December 27 बताई जा रही है। फ़ोन का Touch Sampling Rate कहें तो 380 होने वाला है और Screen to Body Ratio की बात करें तो इसमें 88.8% का Screen to Body Ratio होगा। ग्लास की Type की बात करें तो इसमें Corning Gorilla Glass 5 का आपको प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। इसमें आपको हर तरह का फीचर्स देखने को मिलेगा। रैम होगी आठ जी बी का और इसमें वर्चुअल रैम आठ जी बी का होने वाला है। स्टोरेज होगा एक सौ अट्ठाईस जी बी का और स्टोरेज टाइप 3.1 होने वाला है जो कि बहुत तेज़ होता है। इसमें बात करें तो इसमें जी पी आर एस और ई डी जी ई भी मिलने वाला है। इसमें आपको three G four G five G देखने को मिलेगा। वोल्टी मिलेगा, डुअल स्टैंड बाय होने वाला है, वाईफाई विथ हॉटस्पॉट होने वाला है। ब्लूटूथ का 5.3 वर्जन और ब्लूटूथ के सभी फीचर्स देखने को आपको मिलेंगे। यूएसबी 3.1 मिलने वाला है और इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। जीपीएस में आपको सभी तरह के फीचर्स देखने को मिलेंगे। सेंसर की बात करें तो इसमें लगभग सभी तरह के सेंसर देखने को मिलेंगे। 3.5 एम का जैक देखने को नहीं मिलेगा आपको, एन एफ सी मिलेगा और I P fifty three की रेटिंग मिलेगी। और फ़ोन डस्ट रेजिस्टेंस होने वाला है और देख सकते हैं आपको स्टेप फीचर्स ही इसमें देखने को मिलेगा। कैमरे सेटअप की बात करें तो इसमें चौंसठ मेगापिक्सल और पचास मेगापिक्सल और बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा।
जो कि सोनी की ओर से होने वाला है और जो कि ऑटो फोकस होने वाला है, ओ I S के साथ आएगा। इसमें आपको E I S image stabilization देखने को मिलेगा और कैमरे के लगभग सभी तरह के आपको इसमें फीचर्स देखने को मिलेंगे। आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं तो इसमें आप फोर के तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट से आप बत्तीस मेगापिक्सल से फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड कर सकेंगे। चिपसेट की बात करें तो Qualcomm Snapdragon eight S gen three का इसमें आपको चिपसेट देखने को मिलेगा। सीपीयू रन करेगा थ्री गीगा हर्ट्ज ऑक्टा कोर पे, जो कि वेरी फास्ट होने वाला है, और फ़ोन रन करेगा एंड्रॉयड फोर्टीन पे। इसमें आप ब्राउजिंग आपको मिल जाएगी, एच टी एम एल फाइव का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इसमें आपको हर तरह का वीडियो एवं ऑडियो सपोर्ट देखने को मिलेगा। बैटरी की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि सौ वाट फास्ट चार्जिंग का, और वायरलेस चार्जिंग की बात करें तो इसमें पचास वाट का, और रिवर्स चार्ज करते हैं तो इसके लिए आपको पाँच वाट का चार्जिंग देगी।